नमस्कार दोस्तों आज सभी धर्सों को मेरे चैनल इंडियान ट्रेन की जानकारी में सागत है आशा करते हैं कि आप लोग सभी अच्छे होंगे आज जो नई ट्रेन जानकारी है वो है कोटा पटना एक्सप्रेस हम इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे यह गारी कहां से कहां तक चलती है कितने वज़े चलती है और कितने वज़े पहुंचती है साथ में इसके रूट की बात करेंगे और कोच और किराया की भी जानकारी देंगे यह सब जानकारी देने से पहले अगर आप लोग मेरे वीडियो में नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और बेल आइकन को दबा लेजिए ताकि कोई भी लेटेस वीडियो डालने पर आप लोग को नुटिवेकरेशन मिल जाएगा दोस्तो कोटा पटना एक्सवेस का गारी नंबर 13-240 है यह गारी कोटा जक्षन से पटना जक्षन के बीज में समबार, मंगलबार, बुदबार और सनिवार के दिन वाया सुल्तानपूर होकर चलती है कोटा जक्षन से पटना जक्षन के बीच की दूरी 1240 किलेमिटर है यह गारी इस दूरी को 20 गंटा 20 मिनट में पुरा करती है इस गारी का अबरेश सबीट 49 किलोमेटर पर गंटा है और मिक्सेम सबीट 130 किलोमेटर पर गंटा है इस गारी में LHB कोछ लगी हुई है इस गारी को पुरुम मद्य रेलवे जोनल अफरेट करती है यह गारी कोटा जक्शन दे चलकर गंगापूर सीटी, मतुरा जक्षन, आगरा कंड, कानपूर सेंट्रल, लखनव चारबाग, सुल्तानपूर, वारनसे जक्षन, पंडित दिन दालुपाद्या जक्षन, बक्सर, अरा जक्षन, बीटा, धानापूर होते हुए पटना जक्षन को जाती है यह गारी कोटा जक्षन से साम 6 बच के 10 मिनट पर 4 नमबर प्लेटफर्म से चलती है और 25 गंटा 20 मिनट का यात्रा तै करते हुए पटना जक्षन को दूजरे दिन रात 7 बच के 30 मिनट पर 7 नमबर प्लेटफर्म पर पहुंचती है इस गारी में कोच की बात करें तो इसमें 1st AC, 2nd AC, 3rd AC, 3rd AC, 3rd AC क्लास, स्लिपर ग्लास और जेनलर के डिब्बे लगे हुए हैं इस गारी में टिकित किराय की बात करें जो की कोटा जक्षन से पटना जी जक्षन के 20 तक का है 1st AC, 3,608 रुपिया, 2nd AC, 2,031 रुपिया, 3rd AC, 1,475 रुपिया, 3rd AC, 1,375 रुपिया, स्लिपर ग्लास, 550 रुपिया, जेनलर टिकित 295 के करीब है इस गारी का साटिक टिकित किराया जानने के लिए रेलवे के काउंटर में आप लोग जाकर पता कर सकते हैं मेरे वीडियो दखने के लिए धनवात प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मोडे वीडियो का लाइक और सेर केजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में झाल झाल